हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग कुछ ऐसे क्वेश्चंस को डील करने वाले हैं जो कि लास्ट ईयर के पेपर्स में आए हुए क्वेश्चंस होंगे और वो कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिन्हें आप शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको शॉर्ट ट्रिक्स ना पता हो तो पेपर में आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो सकते हैं उन क्वेश्चंस में और हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा टाइम उन क्वेश्चंस में लग जाए। तो ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग इस सीरीज़ में डील करने वाले हैं। प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर वीडियोस और ये एफबी पे ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कीजिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप वहाँ पर इसको जाके पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो सबसे पहला क्वेश्चन इस टाइप पे देखते हैं। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस जो आते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टाइप है। अगर इसको आप करने के देखिए कुछ मेथड्स होते हैं, तो सबसे पहला जो मेथड होता है वो ये होता है कि आप इनकी वैल्यू कुछ दशमलव में आप निकाल सकते हैं, डेसिमल में कुछ वैल्यूज़ आप इनकी निकाल लीजिए और आप उनको कंपेयर कर सकते हैं, तो भी आप स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन आउट ऑफ इनमें से बता सकते हैं। और दूसरा क्या मेथड होता है कि आप एलसीएम ले लीजिए और नीचे के नंबर्स को जो भी हैं उनको सेम कर लीजिए, तो ऊपर में आप सीधे से देख के कंपेयर करके बता सकते हैं कि कौन सा नंबर बड़ा होगा या फिर छोटा होगा। लेकिन दोनों ही मेथड्स जो होते हैं वो बहुत ही लेंदी मेथड्स हैं। ठीक है, तो हम लोग इन क्वेश्चंस को ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे। हम लोग इनको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन बताना है तो आप किन्हीं दो को कंपेयर करते चलिए और फिर उनमें से आपस में जब जो भी छोटा होता जाएगा उसको आप नेक्स्ट नंबर से कंपेयर करते जाइए, क्योंकि कोई भी नंबर जो अगर किसी से भी बड़ा होता है तो वो स्मॉलेस्ट तो नहीं हो सकता। ठीक है, तो मैंने क्या करता हूँ, मैं इन दोनों को पहले कंपेयर करता हूँ और इन दोनों को आपस में कंपेयर करता हूँ और फिर उनमें से जो छोटे नंबर्स आएंगे उनको आपस में कंपेयर कर लूँगा, तो मुझे इस तरह से स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन पता चल जाएगा। ठीक है गाइज, तो सबसे पहले मैं आठ बटे पंद्रह और नौ बटे सोलह को आपस में कंपेयर करता हूँ। ठीक है, तो देखिए कंपेयर करने का तरीका क्या होगा वो आप समझ लीजिए। आपको करना क्या है, बेसिकली आपको जो नंबर नीचे लिखा हुआ है, ठीक है, जो भी नंबर जो बेस में लिखा हुआ है उसको आप क्या कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए अपोजिट नंबर के अब जो भी अंश में लिखा हुआ होगा उससे आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, तो जब यहाँ पर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए कितना आ जाएगा, सोलह अट्ठे आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस और पंद्रह नवैया एक सौ पैंतीस। ठीक है, तो जो भी नंबर देखिए फ्रेंड्स बड़ा आया, ठीक है, वो नंबर का जो ऊपर वाला जो फ्रैक्शन होगा वो नंबर ही बड़ा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर एक सौ पैंतीस बड़ा आया, इट मीन्स कि नौ बटे सोलह जो है वो बड़ा नंबर होगा। ठीक है, वो बिगर नंबर होगा कंपेयर विद जो उसके सामने लिखा हुआ नंबर है, इससे ये नंबर बड़ा होगा, तो ये नंबर जो होगा आठ बटे पंद्रह ये कैसा होगा, छोटा नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो इन दोनों में मुझे पता चल गया कि आठ बटे पंद्रह कैसा है, छोटा है। और अगर मैं बात करूं कि सात बटे चौदह और छः बटे तेरह की, तो सिमिलर वे में मैं यहाँ पे भी करूँगा, सात बटे चौदह और छः बटे तेरह इनको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा यहाँ पे भी, तो देखिए कितना आ जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे और चौदह छंग चौरासी। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, इसमें भी देखा आपने कि यहाँ पे इक्यानवे बड़ा आ गया, इट मीन्स कि ये जो नंबर होगा ये बड़ा होगा, ये बिगर नंबर है, तो फिर छोटा जो नंबर है वो कौन सा है, छः बटे तेरह। तो अब मुझे किन दो में कंपेयर करना है, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन पूछा गया, तो मैं जो छोटे नंबर्स आए तो यहाँ पर छोटा कौन सा आया, आठ बटे पंद्रह, और अब मैं कंपेयर किससे कर दूंगा, छः बटे तेरह से। ठीक है, तो इन दोनों को कंपेयर कैसे करूंगा, मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा। ठीक है, यहाँ पे भी तो पंद्रह छक्का नब्बे और तेरह अट्ठे कितना हो जाएगा, आठ चौबीस, दो आठ एकम आठ और एक सौ चार, तेरह अट्ठे एक सौ चार, ठीक है। तो ये नंबर यहाँ पे मुझे पता चल गया कि आठ बटे पंद्रह भी जो है बड़ा नंबर है। इट मीन्स इनमें जो सबसे छोटा नंबर होगा वो कौन सा होगा, छः बटे तेरह, ठीक है गाइस। अब देखिए ये एक टाइप का मैंने बताया कि अगर इस तरह से ये जो जो ट्रिक है, ये जो मेथड है, इससे आप किसी भी टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन देखिए ये जो सीरीज थी ये एक फिक्स टाइप की सीरीज थी। देखिए इसमें क्या था, इसमें आपको लिखा हुआ था छः बटे तेरह और उसके बाद देखिए हर बार एक नंबर बढ़ रहा था, छः बटे तेरह, सात बटे चौदह, आठ बटे पंद्रह और नौ बटे सोलह, ठीक है। तो अगर आपको कभी भी इस तरह की सीरीज मिले जिसमें कि नंबर्स आपके बढ़ रहे हों, तो इसमें आप एक चीज़ याद रखिएगा कि जो नंबर सबसे बड़ा होगा वो असल में सबसे बड़ा होगा और जो नंबर छोटा होगा वो असल में सबसे छोटा होगा, ठीक है। इसमें आपको इतना कंपेयर करने की भी ज़रूरत नहीं है। आप क्या याद रखिए, बस एक चीज़ आपको ये पता होनी चाहिए कि जो सीरीज़ है इसमें एक कॉन्टिन्यूटी होनी चाहिए कि दोनों नंबर्स एकदम सेम फॉर्मेट से बढ़ रहे हों। दोनों में अगर एक एक बढ़ा है तो दोनों में देखिए छः से सात हुआ है तो तेरह से चौदह हुआ है, यानी कि एक एक दोनों अंश और हर दोनों में ही एक एक नंबर ही बढ़ा हुआ है। तो अगर इस तरह से आपको एक कॉन्टिन्यूस सीरीज मिलती है तो उसमें आपको इवन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने की भी जरूरत नहीं है। आप क्या करेंगे, सीधे से आप देख लीजिए कि जो नंबर्स एंड में आए, यानी कि जो सबसे बड़ा है वही नंबर सबसे बड़ा होगा और जो फ्रैक्शन सबसे पहले लिखा होगा या जो में सबसे बाद से जिसमें ऐड किया जा रहा होगा वो नंबर सबसे छोटा होगा, ठीक है। तो इस तरह से चलिए इस टाइप पे बेस्ड जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं उनको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे भी वो सेम टाइप जो मैंने अभी आपको बताया वही नंबर लिखा हुआ है कि चार बटे पाँच लिखा हुआ है और फिर देखिए एक एक नंबर ऐड किया जा रहा है, पाँच बटे छः, छः बटे सात और सात बटे आठ। तो अब इसमें मेरे से पूछा जाए स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन या फिर मेरे से पूछा जाए कि ग्रेटेस्ट फ्रैक्शन क्या होगा, तो इसमें मुझे कंफ्यूज नहीं होना है। स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन मैं देखते ही बता दूंगा क्या होगा, चार बटे पाँच, और ग्रेटेस्ट फ्रैक्शन क्या होगा, सात बटे आठ, ठीक है। तो इसमें मेरे को सेकंड्स लगेंगे, अगर मुझे ट्रिक्स पता है तो मैं सेकंड्स में इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लूंगा। अब चलिए देखिए यहाँ पर मेरी वो ट्रिक नहीं लग रही है, जैसे कि देखिए अबव में क्या हो रहा है कि सिर्फ एक नंबर को ऐड किया गया है, जबकि बिलो में क्या है कि दो नंबर्स ऐड किए गए हैं। तो यहाँ पर मेरा कोई भी शॉर्ट ट्रिक नहीं लगेगा। तो यहाँ के लिए मैंने जो आपको मेथड बताया था कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। तो किन्हीं दो नंबर्स को मैं कंपेयर कर लेता हूँ, पहले इन दोनों को कंपेयर कर लेता हूँ, फिर इन दो नंबर्स को आपस में कंपेयर कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, पाँच से दो का मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना आ जाएगा दस, और तीन का इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या आ जाएगा नौ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप इसमें कंपेयर करते हैं तो ये आपका क्या आ गया, ये नंबर बड़ा आ गया, तो ये नंबर आपका छोटा है। अब चाहे तो आप इसी को नेक्स्ट नंबर से भी कंपेयर कर लीजिए। तो देखिए इन दोनों में क्या होगा, तीन बटे पाँच को कंपेयर कर रहा हूँ मैं आठ बटे ग्यारह से, तो देखिए ये कितना आता है, ये आ गया ग्यारह तिया तैंतीस और आठ पाँच चालीस। तो अभी भी ये नंबर बड़ा है तो मैं तीन बटे पाँच को ही नेक्स्ट नंबर से भी कंपेयर कर लेता हूँ। तो तीन बटे पाँच और यहाँ पर कितना लिखा हुआ ग्यारह बटे सत्रह। ये फोर्थ नंबर से कंपेयर करता हूँ तो ये कितना आ जाएगा? सत्रह चौंतीस सत्रह इक्यावन और यहाँ क्या आ गया ग्यारह पच्चीस पचपन, ठीक है? तो इट मीन्स कि ये जो तीन बटे पाँच है, ये अभी भी छोटा है नंबर है तो इसका मतलब क्या होगा कि ये तीन बटे पाँच जो फ्रैक्शन होगा वो मेरा स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन होगा इन चारों में से, ठीक है? तो देखिए कंपेयर करके आप कितनी आसानी से निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आपको कोई और मेथड इसमें सॉल्व करने पे आएंगे तो आप हो सकता है बहुत ज़्यादा टाइम इन क्वेश्चंस में लगा सकते हैं। अब देखिए इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है कि ग्रेटेस्ट फ्रैक्शन बताना है इनमें से कौन सा होगा। तो ग्रेटेस्ट फ्रैक्शन के लिए भी मैं सेम मेथड अप्लाई करूंगा। पहले मैं किन्हीं दो नंबर्स को कंपेयर करता हूँ। तो देखिए ये कितना लिखा हुआ है टू बाई सेवन और यहाँ पे कितना वन बाई थ्री। तो कंपेयर कीजिए, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आ जाएगा तीन दूनी छः सात एकम सात। तो ये नंबर बड़ा है तो इट मीन्स कि ये छोटा है। तो अब जो बड़ा नंबर है उससे मुझे नेक्स्ट से कंपेयर करना होगा, या फिर मैं क्या करूं, इन दोनों नंबर्स को आपस में पहले कंपेयर कर लेता हूं। तो ये कितना आ जाएगा पाँच चौको बीस और छः त्रिक अट्ठारह। तो यहाँ पर ये बीस बड़ा है तो इट मीन्स कि ये नंबर बड़ा होगा। तो वन बाई थ्री इनमें बड़ा है और इन दोनों में पाँच बटे छः बड़ा है। तो इन दोनों को आप आपस में कंपेयर कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा छः कम छः और पाँच तीन पंद्रह। It means five by six जो है वो बड़ा नंबर होगा। देखिए आपको इवन पेन चलाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बस एक बार ध्यान से देख लेंगे तो भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। आपको बस क्या देखना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तीन दूनी छः, यहाँ पे सात कम सात, इट मीन्स ये बड़ा है। अब इसमें पाँच चौक बीस और छः त्रिक अठारह, यानी कि बीस, यानी कि ये बड़ा है। अब इनमें आपस में कंपेयर कीजिए, छः कम छः पाँच से पंद्रह, यानी कि ये बड़ा नंबर है। इट मीन्स सीधे से आपका आंसर क्या आ गया। आपको पेन भी चलाने की जरूरत इन तरह क्वेश्चन में नहीं पड़ेगी अगर आपको इस तरह के शॉर्ट ट्रिक्स पता है। अब देखिए इसी शॉर्ट ट्रिक का यूज करके कुछ और क्वेश्चंस कैसे बनते हैं उनको भी समझ लीजिए। देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, find a fraction in between one by two and three by five. इनके बीच में कौन सा फ्रैक्शंस होगा, चार ऑप्शंस दिए हैं। तो इस तरह के भी क्वेश्चंस आपके पेपर में हो सकता है आपको मिल जाए, तो इसके लिए भी आप कंफ्यूज नहीं हुए कि अब इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करें। तो कुछ भी आपको नहीं करना, आप क्या कीजिए वन बाई टू, या तो आप वन बाई टू से कंपेयर करना शुरू कर दीजिए या फिर थ्री बाई फाइव से, ठीक है। तो वन बाई टू से आप कंपेयर करना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए जो टू बाई फाइव है, टू बाई फाइव आपका कैसा है वन बाई टू से। देखिए नंबर मुझे कुछ ऐसा चाहिए जो वन बाई टू और थ्री बाई फाइव के बीच में हो। तो इसके बीच में होने का मतलब क्या है कि वो वन बाई टू से तो बड़ा हो लेकिन थ्री बाई फाइव से कैसा हो, छोटा हो, ठीक है। तो वन बाई टू और थ्री बाई फाइव मुझे दोनों से कंपेयर करना है, तो पहले मैं वन बाई टू से कंपेयर करता चलता हूँ। तो वन बाई टू को मैंने कंपेयर किया टू बाई फाइव से, तो देखिए यहाँ पे क्या है पाँच एकम पाँच दो दूनी चार। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये नंबर बड़ा है। तो ये नंबर जब बड़ा हो गया तो ये उसके और थ्री बाई फाइव तो इससे बड़ा नंबर है, पाँच एकम पाँच तीन दूनी छः। देखिए थ्री बाई फाइव तो वन बाई टू से बड़ा है, तो इसके बीच में तो आ ही नहीं सकता जब वो वन बाई टू से छोटा होगा। इट मीन्स मेरा ए पार्ट आंसर नहीं हो सकता है, ठीक है। अब फोर बाई सेवन को वन बाई टू से कंपेयर कीजिए तो फोर बाई सेवन जो है वो कैसा है, सात एकम सात, चार दूनी आठ। ये नंबर देखिए वन बाई टू से बड़ा है, तो अब आप इसको कंपेयर कीजिए थ्री बाई फाइव से, ठीक है। तो थ्री बाई फाइव से चलिए कंपेयर करते हैं तो ये कितना आ गया, पाँच चौको बीस और सात त्रिक इक्कीस। तो देखिए ये करेक्ट है, मेरा आंसर इसमें कितना आ गया, पाँच चौको बीस आया, यहाँ पे सात त्रिक इक्कीस। तो इसका मतलब कि ये नंबर इससे बड़ा है और ये इससे जो है छोटा भी है, तो इसका मतलब यही मेरा करेक्ट आंसर होगा। लेकिन चलिए जो बाकी नंबर्स हैं उनको भी कंपेयर एक बार करके देख लेते हैं। तो देखिए टू बाई थ्री है, वन बाई टू से साफ पता है मुझे कि बड़ा होगा, ये पॉइंट सिक्स सिक्स वैल्यू है, ये पॉइंट फाइव है। और यहाँ पर थ्री बाई फाइव से कंपेयर कर लेते हैं तो ये कितना आ गया, पाँच दूनी दस और तीन तरका नौ। तो देखिए इसका मतलब क्या है कि ये नंबर इससे भी बड़ा है, यानी कि ये इसके बीच में ना आके कहाँ पे आएगा, इससे कुछ ज़्यादा आगे नंबर ये लिखा जाएगा। तो ये मेरा आंसर नहीं हो सकता है। लास्ट पार्ट को कंपेयर कीजिए तो देखिए ये तो साफ दिख रहा है कि वन बाई टू से ही ये नंबर छोटा है, ये कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, ये दो आएगा। इट मीन्स ये नंबर बड़ा है तो ये भी इसके इन दोनों नंबर्स के बीच में नहीं आ सकता है। तो इस तरह से इन बिटवीन के भी क्वेश्चंस आते हैं, इनको भी हम लोगों ने सॉल्व करना सीखा। चलिए इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन भी सेम टाइप का ही है, इसमें क्या पूछ रहा है, find a fraction in between three by four and five by six. तो थ्री बाई फोर से चलिए पहले कंपेयर करना स्टार्ट करते हैं। तो थ्री बाई फोर की वैल्यू कितनी होती है, पॉइंट सेवन फाइव के अप्रॉक्स, ठीक है। और वन बाई टू कितना होता है, पॉइंट फाइव। तो ये तो देख के समझ में आ गया कि ये नंबर मेरा बड़ा है, तो ये इसके और फाइव बाई सिक्स के बीच में हो नहीं सकता, तो ये गलत हो गया। टू बाई थ्री की भी वैल्यू आपको अप्रॉक्स पता है पॉइंट सिक्स सिक्स होती है, तो ये भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। फोर बाई फाइव की आपको वैल्यू नहीं पता है तो आप एक बार कंपेयर कर लीजिए, फोर बाई फाइव लिख लीजिए। तो यहाँ पे मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना आ गया, पाँच दिया पंद्रह और ये चार चौको सोलह, यानी कि ये मेरे जो बेस नंबर है उससे तो बड़ा है, तो इसको मुझे फर्दर चेक करना पड़ेगा। फोर बाई फाइव को मैं कंपेयर करूंगा फाइव बाई सिक्स से, तो ये कितना आ गया, छः चौको चौबीस और पचम पच्चीस, ठीक है। तो देखिए इसका मतलब क्या है कि ये नंबर इस नंबर से बड़ा है, यानी कि ये इन दोनों के बीच में होगा, यानी कि यही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है गाइज। तो इस तरह से हम लोग ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चंस अक्सर ही करके आपके टीयर वन में पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इस टाइप के क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करना सिखाया। Thank you for watching friends.